नमस्ते, amita.shankar किचन में आपका स्वागत है। मैं अमिता आज आपके लिए लेके आई हूँ sahi paneer की रेसिपी, जो कि हम बगैर लहसुन, प्याज और बगैर टमाटर के बनाएंगे, जो कि खाने में काफ़ी टेस्टी आपको लगेंगे। ये देखिए कितना टेस्टी लग रहा है, डिलीशियस लग रहा है। इसे रोटी के साथ खाइए, चावल के साथ खाइए, जैसे मर्ज़ी आपको खाइए। तो सबसे पहले ये मैंने Paneer के डायमंड कट छोटी छोटी कटिंग कर ली हूँ। आप अपने हिसाब से बड़े भी कटिंग कर सकते हैं। तो इसे हम फ्राई करेंगे। सबसे पहले थोड़ी सी डीप फ्राई करूँगी इसे। तो इसके लिए मैं यहाँ पे कुकिंग ऑयल डाल रही हूँ थोड़ी सी, जिससे कि वो अच्छी तरह से डीप हो जाए, उतनी ऑयल डालें आप। तो इस तरह से हम जब तेल गर्म हो जाएगा तब हम इसे फ्राई करेंगे। तो इसे थोड़ा थोड़ा करके फ्राई करें, जितना क्वांटिटी आपका तेल है उसके अकॉर्डिंग आप फ्राई करें। तो इस तरह से मैं डाल रही हूँ कुछ Paneer के टुकड़े। तो ये छोटे छोटे मैं कटिंग की हूँ, आप चाहे तो बड़ी कटिंग भी कर सकते हैं, पर छोटे कटिंग में की हूँ। तो इस तरह से हम जब फ्राई हो जाएगा तो हम इसे पानी में डालेंगे ताकि ये सॉफ्ट हो जाए। तो आज मैं थोड़ी सी अलग तरीके से तरीके से बना रही हूँ। तो इसे पानी में डालें सबसे पहले, जिससे कि ये सॉफ्ट हो जाएगा। तो इस तरह से फ्राई करके पानी में डाल दें। और हमारे पास अभी आधी Paneer और भी है, ये कम से कम ढाई सौ से तीन सौ के करीब ये Paneer हमारा है। तो आप अपने ज़रूरत के हिसाब से डालें। तो इस तरह से देखिए ये और भी मेरे पास थे तो मैं उसे भी फ्राई कर ली हूँ। तो इसे भी मैं फ्राई करके थोड़ी सी डार्क करके अब इसे मैं पानी में डाल दूँगी ताकि ये सॉफ्ट हो जाए। तो इस तरह से ये Paneer हमारी रेडी हो चुकी है। तो इस तरह से पानी में डाल के हम इसे सबसे पहले छोड़ देंगे। अब उसके बाद अब हम तैयारी करेंगे मसाले की। तो उस मसाले के लिए मैं यहाँ पे पहले आधे घंटे दस मिनट पहले आप Kaju और ये खरबूजे के बीज में डाल रही डाली थी सौक करने के लिए। जब ये सौक हो जाए, अब मैं यहाँ खरबूजे के बीज ले रही हूँ। आप चाहे तो khas-khas भी ले सकते हैं। और Kaju, ये आठ से दस Kaju है और दो चम्मच के करीब ये खरबूजे के बीज है। इसे मैं अच्छी तरह से मिक्सी में पीस लूँगी। अच्छा माइल्ड इसे पेस्ट बना लें। ये देखिए इस तरह से। आपने कभी खरबूजे के बीज के सब्ज़ी बनाया है? आप कमेंट करके ज़रूर बताइए कि आपने बनाया कि नहीं। तो ये पीस के बाद ये मैं कुछ खड़े मसाले ले रही हूँ। आप अपने आपके पास जो अवेलेबल है वो खड़े मसाले आप ले सकते हैं। मैं यहाँ पे लौंग, elaichi, जीरा, tezpatta, dalchini, कुछ खड़े मसाले डाल के रिफाइंड ऑयल और मैं निकाल दी हूँ। ज़्यादा ऑयल था, आप अपने हिसाब से थोड़ी कम ऑयल कर दें क्योंकि फ्राई करने में ज़्यादा ऑयल था। उसके बाद हम इसे थोड़ी सी क्रश करके adrak डाल रही हूँ और वो elaichi लौंग को भी मैं थोड़ी सी क्रश कर दी हूँ। तो इस तरह से हम तेल में थोड़ा सा इसे सुनहरा होने के बाद जो हमने Kaju और खरबूजे के बीज पीसे थे उसे मैं डाल रही हूँ। अब इसे गाढ़ी होने तक भूंजें, अच्छी तरह से भून लें ताकि इसका कच्चापन निकल जाए और मसाले के जो हमारे खड़े मसाले हैं उसका भी सारा फ्लेवर हमारे मसाले में आ जाए। और इसमें मैं एक कप के करीब दूध ऐड करूँगी। जब ये भुन जाएगा तो इसमें मैं एक कप के करीब दूध ऐड करूँगी। आप अपने ग्रेवी के अकॉर्डिंग दूध ले सकते हैं। मैं अपने ग्रेवी के अनुसार दूध ली हूँ, एक कप के करीब दूध ले रही हूँ। तो दूध में अच्छी तरह से इसे मिक्स कर लें। जो हमारा Kaju भुना था तो उसे अच्छी तरह से मिक्स करके एक दो मिनट के लिए अच्छी तरह से इसे उबाल लें दूध के साथ, ताकि खड़े मसाले के सारे फ्लेवर इसमें आ जाए और कच्चापन भी निकल जाएगा और मस, दूध के साथ जो Kaju अच्छी तरह से मिक्स हो जाएगी, क्योंकि Kaju थोड़ी सी गुठलियाँ हो जाती है भुनने के बाद। तो इस तरह से हम इसे थोड़ी देर एक से दो मिनट तक इसे उबालेंगे खड़े मसाले। अब उसे, इसे एक छन्नी के में छान लेंगे क्योंकि सारे खड़े मसाले हमारे अलग हो जाए। तो इस तरह से अच्छी तरह से छान लें, ऐसे अच्छी तरह से छन्नी से निकाल लें दबा दबा के, और थोड़ी सी पानी ऐड करके भी इसे निकाल सकते हैं ताकि हमारे वेस्टेड ना जाए। तो इस तरह से ये हमारा तैयार हो गया। अब यहाँ मैं एक से दो चम्मच के करीब ताज़ी दही ले रही हूँ। दही में कुछ मसाले ऐड करूँगी मैं, जैसे haldi, dhaniya powder, jira powder, kali mirch powder, lal mirch powder. लाल मिर्च अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। तो इस तरह से हम इसमें डालेंगे। तो ये थोड़ी सी फेंट लें ताकि दही फटे ना। तो इस तरह से मसाले को हम दही के साथ फेंट लेंगे अच्छी तरह से। जब ये फुट जाएगी तो अब हम तैयार करेंगे छौंकने की। तो हम इस तरह से ये दो से तीन चम्मच करीब मैं घी ले रही हूँ। अब मैं घी में से छौंकूँगी और थोड़ी सी एक चम्मच के करीब मैं Butter ले रही हूँ, जिससे इसका टेस्ट काफ़ी अच्छा आएगा। तो इस तरह से घी में Butter को अच्छी तरह से माइल्ड कर लें पहले। जब ये गर्म हो जाए तब इसमें एक चुटकी से थोड़ी सी ज़्यादा हींग डाल रहे हैं। अगर आपको हींग का टेस्ट पसंद नहीं तो आप स्किप कर सकते हैं। तो एक पिंच के करीब हींग डाल रही हूँ। जब हींग थोड़ी सी गर्म हो जाए तब मैं इसमें जो मैंने मसाले रख रखी थी दही के साथ वो मैं डाल रही हूँ। मसाले को अच्छी तरह से फटाफट इसमें जल्दी जल्दी मिलाएँ, नहीं तो दही फट सकती है। तो इस तरह से हम हाई फ्लेम में इसे पहले मिक्स कर लेंगे। उसके बाद हम इसमें स्वाद के अनुसार नमक डालें। मैं यहाँ आधा से थोड़ी सी ज़्यादा नमक डाल रही हूँ, आप अपने स्वाद के अनुसार डालें। ये थोड़ी सी एक चम्मच के करीब कश्मीरी लाल मिर्च डाल रही हूँ, जिससे कि इसमें कलर बहुत ही अच्छा आएगा और ये तीखा नहीं होता है, इसके कारण मैं डाल रही हूँ। ये देखिए, जब तक तेल ना छोड़े तब तक इसे भूनें। जब मसाले में तेल छोड़ने लगे तब हम मैंने जो वो पहले से ग्रेवी तैयार कर रखी थी वो हम इसमें डाल देंगे। अभी हमारा रस तैयार हो गया। अब उसे भी अच्छी तरह से थोड़ी सी पानी के साथ धो के इसमें डाल दें। तो इस तरह से ये अब इसमें उबाल आने दें। जब उबाल आ जाएगी इसमें तब हम इसमें Paneer जो हमने पानी में रख रखी थी उसे पानी से निचोड़ के हमने निकाल लिया है। इसे पानी से निचोड़ लें अच्छी तरह से और इसमें अब डाल दें। अब इसे एक मिनट तक उबालें ताकि Paneer में सारा मसाले के स्वाद उसमें जाए। और ये एक चम्मच के करीब मैं kasuri methi डाल रही हूँ हाथों से क्रश करके, जिससे इसका टेस्ट काफ़ी अच्छा आएगा। आप चाहे तो धनिया भी डाल सकते हैं, मैं यहाँ धनिया नहीं डाल रही हूँ। तो इस तरह से हमारी sahi paneer की रेसिपी तैयार हो गई। अब इसे एक मिनट के लिए पकाएं, उसके बाद ये रेडी है हमारी paneer की रेसिपी। इसे चावल के साथ खाइए, रोटी के साथ खाइए, जैसी आपकी मर्ज़ी वैसी खाइए। आइए मैं थोड़ी सी चीनी ऐड कर रही हूँ, एक चम्मच के करीब। अगर मीठा फ्लेवर आपको पसंद है तो डाल सकते हैं, नहीं तो स्किप कर सकते हैं। और मेरी वीडियो आप कहाँ से देख रहे हैं, अगर यूट्यूब से देख रहे हैं तो हमें सब्सक्राइब करें और बेल का घंटा भी ज़रूर दबाएं, जिससे कि मेरी कोई वीडियो को नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुँचे। और फेसबुक से देख रहे हैं तो हमें फॉलो करें और लाइक शेयर भी ज़रूर करें और कमेंट करें, ज़रूर बताएं कि मेरी रेसिपी कैसी लग रही है आपको, और अगर टेस्ट भी कैसा है ज़रूर टेस्ट करके बताएं आप। तो इस तरह से हमारी रेसिपी बनाएं और मेरी रेसिपी को कहाँ कौन से कोने से आप देख रहे हैं मैसेज करके ज़रूर बताएं कि आप अपनी रेसिपी किस तरह से बनाते हैं और सब्जी sahi paneer किस तरह से बनाते हैं, तो शेयर करें। Thank you watching my video. Bye bye, enjoy my recipe, bye.